हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में doctrine of constructive notice को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इसे समझने से पहले इससे जो मिले जुले टर्म्स हैं उनके बारे में थोड़ा सा सीख-, समझ जाते हैं कि doctrine of constructive notice, doctrine of ultra vires, doctrine of indoor management, ये कुछ अलग टर्म्स हैं जो हमें company law के पेपर में एमओए और एओए के रिगार्डिंग मिलते हैं, राइट। तो memorandum of association, article of association, जब हम इन चीज़ों को रीड आउट करते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं कंपनी के, इनको जब हम रीड आउट करते हैं तो उसी के रिगार्डिंग ये सारे टर्म्स आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो doctrine of ultra वायरस को हम ऑलरेडी डिस्कस किए हैं विद केस स्टडी, एशबर्ग की केस स्टडी भी वहाँ पर डील की गई है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं doctrine of constructive notice की, राइट। तो, अ, पहले हम इसका ना, अ, डिक्शनरी मीनिंग देखते हैं। तो अगर डिक्शनरी मीनिंग की बात करें तो डॉक्ट्रिन मीन्स होता है सेट ऑफ बिलीफ्स या स्टेटमेंट। तो कोई स्टेटमेंट जो हम दे रहे होते हैं उसके लिए हम टर्म यूज़ कर रहे हैं डॉक्ट्रिन का। और कंस-, डॉक-, ये जो स्टेटमेंट दिया जा रहा है वो किसके रिगार्डिंग, Constructive Notice के रिगार्डिंग। तो Constructive Notice का क्या मतलब हुआ, एक ऐसी इन्फॉर्मेशन जो यूजफुल हो, जो आपके हेल्पफुल हो, मतलब कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन जो मुझे आपको बतानी है और उसके रिगार्डिंग हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, मतलब वो डेटा, वो स्टेटमेंट हम प्रोवाइड कर दे रहे हैं, तो उसके रिगार्डिंग ये होता है doctrine of constructive notice, मतलब एक स्टेटमेंट जो हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन से भरा हुआ हो, राइट। अब ये तो हो गया जो इसके वर्ड्स की मीनिंग है, पर लॉ की लैंग्वेज में इसका मीनिंग क्या होता है, इसको कैसे इंटरप्रेट करेंगे या इसको क्यों इस टर्म को यूज़ किया गया, वो अब हम आगे बात करते हैं। तो बेसिकली देखिए, अ, जब कंपनी की बात हम करते हैं तो कंपनी में Memorandum of Association और Article of Association जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, है ना। जो रजि-, अ, जो आपके रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज होते हैं, मतलब आरओसी जहाँ पे होता है वहाँ पे उसको रजिस्टर करना होता है एमओए और एओए को। जब भी कंपनी आपकी रजिस्टर हो रही होती है, इनकॉर्पोरेट हो रही होती है, तो उसके कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे रजिस्टर कराने पड़ते हैं, सबमिट करने पड़ते हैं। उन्हीं में से आपका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है एमओए और एओए, राइट। तो अब ये एमओए एओए अगर आरओसी में है तो इसका मतलब क्या निकलता है, इसका मतलब ये हो जाता है कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स कैसे डॉक्यूमेंट्स हो गए, पब्लिक डॉक्यूमेंट्स हो गए। पब्लिक डॉक्यूमेंट्स का मतलब क्या होता है कि कोई भी पर्सन, मतलब पब्लिक का कोई भी पर्सन, आउटसाइडर्स, कोई भी जो भी इस डॉक्यूमेंट्स को रीड आउट करना चाहें वो इनके लिए अवेलेबल है, है ना। इसको बोलते हैं पब्लिक डॉक्यूमेंट्स हो गया, मतलब कोई भी इसे पढ़ सकता है। तो एमओए हो, एओए हो, नोटिसेज हो, सर्कुलर होते हैं जो भी कंपनीज के होते हैं, ये सब क्या है, ये पब्लिक डॉक्यूमेंट्स होते हैं। इसका मतलब कोई भी आउटसाइडर इसको इंस्पेक्ट कर सकता है, इसको देख सकता है, इसको पढ़ सकता है। अब कोई क्यों पढ़ने जाएगा, तो इसलिए पढ़ने जाता है कि पर्टिकुलर कंपनी से उसको कोई लेना देना है। तो जब कभी आप किसी कंपनी में डील करने जा रहे हैं, कोई इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं, किसी कंपनी से आपका कोई कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, तो उस कंपनी के बारे में आपको जान लेना चाहिए। तो उस कंपनी के बारे में जानने के लिए उसके डॉक्यूमेंट्स पढ़ेंगे तो सब में पता चल जाएगा। तो उस डॉक्यूमेंट्स में एमओए, एओए ये सब आते हैं। तो ये सब क्या हो गए, इसके, अ, आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो गए जो आपको रीड कर लेना चाहिए, is it. अब ये जो रीड कर लेने की बात आती है ना, तो ये रीड कर लेना ही doctrine of constructive notice है। मतलब क्या निकला, मतलब ये कहने का हुआ कि, अ, आपका ये माना जाता है कि अगर कोई नोटिस, कोई सर्कुलर, कोई एमओए, कोई एओए पब्लिक डोमेन में रख दिया गया, मतलब जिसको पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया कि जो चाहे इसको पढ़ सकता है, तो हम ये मानेंगे कि कंपनी ने अपनी सारी कहानी बता दी है आपको। अब अगर आप हमारे बारे में जानना चाहते हैं या हमसे डील कर रहे हैं तो हम ये एज्यूम कर लेंगे कि आपने हमारे बारे में सारी इन्फॉर्मेशन ले ली है, हम आपको नहीं बताने वाले। क्यों? क्योंकि हमने अपने बारे में जो भी कहानियाँ हैं वो ऑलरेडी ऐसी जगह रख दी है जिसको आप आराम से देख सकते हैं। तो मुझसे बात करने से पहले वो चीज़ आप पढ़ के आइए। इसी बात को कि आपको इन सब के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, क्यों? क्योंकि वो सारी इन्फॉर्मेशन हमने ऑलरेडी सबमिट कर रखी है आपके लिए, अब आपको वो देख के आना चाहिए। इसी बात को कहते हैं doctrine of constructive notice. तो मतलब every outsider is deemed to have a fully read and understood the contents of such public documents. Public documents में जो कुछ भी हैं, जो भी पब्लिक डोमेन में रखे गए हैं कि लोग उसे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, तो ये माना जाता है कि कोई भी आउटसाइडर अगर कंपनी से डील करने आ रहा है तो उसको अच्छे से पढ़ा होगा, उसके बारे में उसको सब कुछ पता होगा, उस कंटेंट्स के बारे में सब कुछ पता होगा, सब कुछ जानता है। ऐसी एजम्पशन को ही हम कहते हैं doctrine of constructive notice, right. तो अब इसका मतलब ये होता है कि कंपनी की कोई लाइबिलिटी नहीं बन रही है कि कंपनी आपको पर्सनली कोई चीज़ इन्फॉर्म करे, है ना। वो ये एज्यूम करती है कि हमारी इन्फॉर्मेशन पब्लिक रिकॉर्ड में रखी गई है तो आपको इसके बारे में पूरी नॉलेज होगी, वो पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको देने नहीं आएगी। इसी चीज़ को, ये एजम्पशन को कि मैंने पब्लिक रिकॉर्ड में रखा है तो आप पढ़ के आए होंगे, इसी को बोलते हैं doctrine of constructive notice. ये एजम्पशन कि आपने ऑलरेडी हमारे बारे में जान लिया है सब कुछ, इसी को बोलते हैं doctrine of constructive notice. एक Example से इसको समझते हैं। आप सभी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है, किसी न किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से आप बिलोंग करते हैं, तो आपके एग्ज़ाम फॉर्म आ रहे हैं या आपके हॉलीडेज़ की या चीज़ें आ रही हैं या आपका कोई एग्ज़ाम या कोई टेस्ट होने वाला है, मतलब आपकी यूनिवर्सिटी में आपके कोर्स के रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन होती है तो वो क्या की जाती है, वो यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे नोटिफिकेशन करके नोटिसेज में डाल दी जाती है। जब वो नोटिस में डाल दी जाती है तो मान लो एग्ज़ाम फॉर्म का लेते हैं, तो एग्ज़ाम फॉर्म का अगर नोटिस आ गई और वो, अ, नोटिफिकेशंस मतलब वो आपके सर्कुलर में और सारी चीज़ें करके उन्होंने मेंशन कर दी अपने वेबसाइट पे, तो अब ये मान लिया जाता है किसकी साइड से, कॉलेज की साइड से, यूनिवर्सिटी की साइड से, कि आपने उसे रीड कर लिया होगा। ये एजम्पशन, ये मान लिया गया कि आपने रीड कर लिया। क्यों? क्योंकि वो पब्लिक रिकॉर्ड में कोई भी उसे ओपन करके पढ़ सकता है। तो मैंने ऐसी जगह उसको रख दिया कि कोई भी इसे रीड आउट कर सकता है, तो मैं ये मान लूँगी कि आप जितने भी मेरी इस यूनिवर्सिटी से बिलोंग करने वाले बच्चे हैं उन सब ने उसको पढ़ लिया होगा। तो अगर एग्ज़ाम फॉर्म की डेट सपोज करिए ट्वेंटी फर्स्ट है, तो आप उस नोटिस को अगर उन्होंने डाल दिया तो वो ये मानेंगे कि सबने पढ़ लिया है। अगर किसी, कोई एक स्टूडेंट 21 को उस नोटिस को नहीं पढ़ता और 21 की डेट के बाद अपना फॉर्म सबमिट करना चाहता है तो वो नहीं कर सकता है। ऐसे केस में वो कंपनी को या उस एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को, उस यूनिवर्सिटी को ब्लेम नहीं कर सकता है कि आपने मुझे इन्फॉर्म नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो पब्लिक डॉक्यूमेंट था, वो डोमेन में था, आराम से आपको रीड करना चाहिए था, आपने नहीं रीड की, यह आपकी गलती है। क्योंकि जैसे ही इन्फॉर्मेशन पब्लिक की गई, ये मान लिया गया कि सबने उसको रीड कर लिया। ये एजम्पशन ही क्या कहलाता है? Doctrine of constructive notice. तो कंपनी कहती है कि जो लोग भी आउटसाइडर हैं और हमसे डील करने आ रहे हैं, तो हम ये मान लेते हैं कि आपने हमारे सारे डॉक्यूमेंट्स को रीड आउट कर लिया है। तो doctrine of constructive notice किसको प्रोटेक्ट कर रही है? कंपनी को प्रोटेक्ट कर रही है। अगेंस्ट होम? अगेंस्ट आउटसाइडर। तो आप ऐसे समझिएगा, यूनिवर्सिटी को प्रोटेक्ट कर रही है कौन? ये एजम्पशन कि कल को वो स्टूडेंट उठ के आया, कह रहा है कि आपने मुझे कोई मेल तो नहीं भेजा कि नो अरे भाई मैं स्टूडेंट हूँ, मैं अकेले आपको फीस जमा करता हूँ, तो मुझे क्यों नहीं मेल आया कि ये एग्जाम फॉर्म की डेट इक्कीस है, मैं अपना मेल चेक करता हूँ। तो वो बच्चा आके कंप्लेन नहीं कर सकता है। क्यों नहीं कर सकता? क्यों? क्योंकि इनके पास doctrine of constructive notice है। यूनिवर्सिटी को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन मिल गया ना, किससे? आउटसाइडर से। आउटसाइडर कौन था यहाँ पे? ये स्टूडेंट, क्योंकि वो आके ब्लेम कर सकता था ना। तो मतलब यहाँ पे उस वो पर्टिकुलर पर्सन जो स्टूडेंट है, वो इनसे इंटरेक्ट करता, इनसे बात करता, तो उसके पास वो सारी इन्फॉर्मेशन है जो पब्लिक डोमेन में है, तो ये मान लिया जाएगा कि उसको पढ़ के आना चाहिए था, वो नहीं किया तो उसकी गलती है। तो यहाँ पे कौन प्रोटेक्ट हो गया? यहाँ प्रोटेक्ट हो गई यूनिवर्सिटी। तो इसीलिए कहा जाता है कि doctrine of constructive notice किसको प्रोटेक्ट करती है? कंपनी को। कल को कोई भी गलती हुई तो तुमने क्यों नहीं पढ़ा था भाई? आ, सामने वाला पर्सन कह रहा है आपने अपनी कंपनी के बारे में ये बात, आपकी कंपनी की इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट था, आपने हमें बताया ही नहीं। तो साम-, कंपनी क्या कह सकती है कि doctrine of constructive notice applied है, भाई हम यही मानते हैं कि आपने हमारा सारा डॉक्यूमेंट पढ़ के आए हैं, आपको पहले से ही पता था, हम क्यों बताएं? Is it clear? तो doctrine of constructive notice किसको प्रोटेक्ट कर रहा है? कंपनी को। ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपकी नॉलेज में होनी चाहिए। तो doctrine of constructive notice किसको एप्लीकेबल हो रहा है? एमओए को, एओए को, नोटिसेस को, सर्कुलर को, इन सब पब्लिक डॉक्यूमेंट्स पे एप्लीकेबल होता है। ये माना जाता है कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसी जगह पे हैं जिससे कोई भी इसे पढ़ सकता है। तो इसका, इसका मतलब यही हुआ कि हम ये मान लेंगे कि जो भी आउटसाइडर्स हैं, जो भी बाहर के लोग हैं, जो भी कंपनी से डील करने आ रहे हैं, वो ऑलरेडी इस पब्लिक डॉक्यूमेंट्स को पढ़ के आए होंगे और उनके, उनको इसके बारे में सारी नॉलेज होगी। इसीलिए कल को इसके रिगार्डिंग वो कोई कंप्लेन नहीं कर सकते। ठीक है, इसके में कई केसेस भी रहे हैं। कोटल वेंकटस्वामी का केस था, कोटल वेंकटस्वामी वर्सेस राममूर्ति का केस था 1934 का, कई केसेस भी रहे हैं। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.